तो गैस कुछ बैटरी टिप्स में यहां पर आपको दूंगा सबसे पहला चीज है आपको यहां पर सेटिंस पर जाना है बैटरी अप्टिमाजेशन में तो यह वाला कहां से आया है एक्चुली बैटरी अन्पर्फॉर्मेंस में है सेटिंस तो पहले से मैं दिखाऊंगा आपको कि पहले हम सेटिंस पर जाएंगे और यहां से बैटरी अन्पर्फॉर्मेंस तो बैटरी अन्पर्फॉर्मेंस में बैटरी अप्टिमाजेशन और यहां पर सेटिंस का जो मार्क है इस पर टैप करना है आपको तो टैप करते ही आपको य तो background में run होते रहते हैं उसका clear कर देगा एंड उससे आपका battery performance बहुत ही अच्छा मिलने वाला है तो वैसे ही turn off mobile data when device is locked ये आपके preference पर है अगर आप wifi यूज कर रहे हैं तो automatically आप every 10 minutes रख सकते है mobile data off होगा जब आप lock करेंगे screen को तो ये एक advantage है यहाँ पर battery saver है देखें डेर सारे ऐसे features है जैसे के अभी मैं on करूँ इस battery saver को तो restrict the quantity of system apps ये भी बहुत important है इससे क्या होगा basically background में apps run हो रहा है ज्यादा से ज्यादा unnecessarily तो उस चीज़ को वो freeze कर देगा apps background में तो फालतु में ऐसे apps बिल्कुल run नहीं होगे तो इससे आपको यहाँ पर yellow color sort of orange color है mark तो अगर वो दिखाए दे रहा है तो battery saver mode on है करके अगर मैं switch off करूँ तो वो चला जाएगा वो एक indication है turn off when charge turn off when battery 60% off fully charged तो ये वाला भी आप रख सकते है let's say कि मैं battery saver on करता हूँ तो battery 60% से जादा है तो battery saver on नहीं होगा otherwise वो on होगा तो ये एक चीज़ अच्छा है Redmi Note 8 Pro में मिलता है schedule time to switch between moods तो battery saver कब on करना है like charge नहीं करना चाहते है emergency में कहीं travel कर रहे है तो रात को अगर charging outlet नहीं है तो schedule करके आप रख सकते है रात को battery saver on रहेगा सुबह होते ही battery saver off हो जाएगा वो एक advantage है very nice features है अगर आप utilize करेंगे तो बहुत अच्छा extra battery backup आपको मिलने वाला है background battery saver है यहाँ से आपको apps पता चलेगा कि देखे sleeping apps मतलब कि four stop हुआ है and यहाँ से show system apps जैसे कि अगर मैं chrome यूज नहीं कर रहा हूँ तो restrict background activity करके है तो इस चीज़ पर आप tap कर सकते हैं क्यूंकि मैं बार-बार use नहीं करता हूँ chrome तो इसका ज़रूरत नहीं है कि वो हमेशा background में run होता रहा है वैसे ही daily hunt है इस चीज़ को भी हम अभी close कर देते है to save power तो ऐसे जो भी apps है वो आप अगर regularly use नहीं करते है उस ची यह इससे ज्यादा battery backup को ज़रूर मिलेगा इन सब चीज़ों के अलवा और एक कुछ चीज है important जैसे की अगर मैं यहाँ पर buttons and gestures में जाता हूँ let's say search करेंगे हम buttons and gestures button shortcuts yes button shortcuts में यहाँ पर यहाँ पर close current app करके long press the back button तो इस चीज़ को very important है रखना long press the back button करके रखें मतलब कि let's say अगर मैं camera app को on करके use कर रहा हूँ अभी camera app तो press and hold the back button तो force close हो जाएगा very very important है इससे ज्यादा battery backup आपको मिलता है बेकार में ऐसे notifications भी नहीं आएंगे कुछ apps से तो जो भी apps आप चाहत internet open करता हो तो automatically run होना start हो जाएगा ऐसा नहीं है कि वो uninstall होगा तो background actually force stop रहेगा and background से आपको notification यहाँ पर नहीं आते रहेंगे उस app से तो that's one of the very nice feature है अगर आप battery save करना चाहते है तो force stop application यहाँ से भी आप कर सकते है तो यह सारे tips है battery saving tips hopefully आपको अच्छा लगा होगा hit that like button share कि है कि कितना fast आपका mobile charge हो रहा है अगर आपने time set करके notice किया हो तो hopefully यह वीडियो आपको अच्छा लगा hit that like button share किज़े अपने friends के साथ subscribe करना ना भूले तो दोस्तों मिलता हूँ अगले interesting videos के साथ तब ते के लिए take care everyone, bye bye और स्ब्सक्राइबर सकत Kांगझे सामारtoo प्रेख वोगा है ठाववबर करना भ्रवणी नाजाओ कर कि都有 याववाओछार लिए